हेलो फ्रेंड मेलिंगराच पटिल मेरा चैनल में आप सब का स्वागत करता हूँ आज मैं आप सब के लिए ब्रेट से बना मिठाई की रेशिपी लेकिया हूँ जिसको कि आप देखने के बाद यकीन ही नहीं करेंगे कि ऐसा है भी मिठाई ब्रेट से बन सकता है आज की ये मिठाई को हम ग्यास बिना जला ही बनाएंगे तो चलिए आप आगे देखते रहिए इसको मैं कैसे बनाऊंगा तो फिर चलिए दोस्तो आज की रेशिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं आज की ये मिठाई की रेशिपी को बनाने के लिए हाँ मैं सबसे पहले चाहिए ब्रेट और मैने यहाँ पे 6 ब्रेट लिया है यह चारों साइट को काटको अलग कर दो, आपके काटने के बाद इसे को फिकना लाई है. आप इसको रख कर रख के मिक्सी इससा क्रॉम्स बना के यूज कर सकते हैं. और देखिए बीच का पाट्स इसको आपके अलग कर लिए है, आप हम लेंगे मिक्सी, मिक्सी में सारा ब्रेट को इस तरह से छोटा-छ यह देखिए हम नहीं इसको अच्रह से पीस लिए है आफ देख सकते इसी तरह हमें इसको पीस नहाए अब इमें कडोरी लेंगे अधस्य में सारे पीसा उफट को डाल देंगे मैं थोड़ असा चीनी लेंगे और इसको भी पीस लेंगे त्सफर क обीSo porterわか साथ चीनी को भी इसमेंगे,में इसमें एट करेंगे,थोड़ा सा zar Ivan powder, इसको डालने से हमारे मिठाई बहुत अच्छा बनेगा, आम्ना डाल DIA Amol powder,ः सबसे लास्ट में इस में त Kr envi रह्ँ आलेंगे ,थोड़ा सा Narial का बुरादा ,टि देखें, इसको डालने से हमारे मिठाई बहुत ही टेस्टी बनेगी इन सारे चीजों को डालने के बाद इसकों में एक बार अच्छी तरह से हातों से मिक्स कर लेंगे जब यह अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा इसके बाद इसमेट करेंगे मिल्क हमने दूद को पहले ही गरम कर लिया था अग दूद हम एक दम मलाई वाला चाहिए चली मैं आपको दिखाता हूं यह देखे हमने एकदम मलाई वाला दूद का यूच किया है आप चाहिए तो स्रिफ मलाई भी ले सकते हैं अब हम सारा दूद को इसमें डाल देंगे इसका टेक्स्चर एकदम चेंज हो गिया है अब यह बनके रेडी हो गिया है अब हम लेंगे प्लास्टिक का टिफिन यह देखे आप कोई पर डबा ले सकते हैं अब हम इसमें डाल लेंगे एक टीशु पेपर हमने टीशु पेपर में थोड़ा सा गय का घी लगा दिया है यह देखे अब हम इसको इस तरह से इसमें सेट कर लेंगे किसु पर इस तरह से देखे अगर इसमें मिठाई को सेट करेंगे तो यह बाद में बहुत यासानी से निकल जाएगा यह देखे अब यह अच्छी तरह से सेट हो गया है अब हम थोड़ा थोड़ा मिक्स्चर लेक इसमें डालते जाएंगे और इसको डालने के बाद इसको भी अच्छी तरह से इसमें फैला के सेट कर लेंगे ये देखिए बिल्कुल इसी तरह में इसको इसमें डालते जाना है और इसको हातों से अच्छी तरह से दवा दवा के इसको चारों तरह फैला के सेट कर लेना है औ अब अच्छी तरह से सैड भी हो गया है अब देख सकते हैं अब हम इसको थोड़ा इस तरह से कहला देंगे यह देखिए बिलकुल इसी तरह और इसको इस तरह से करने के बाद अब हम इसको प्लेट में पलट देंगे इस तरह से पलटने के बाद इसको उपर से इस तरह कुट के इसको निकाल लेंगे और यह देखें दोस्तों अब अच्छी तरह से बन गया है अब इसमें का टीशी पेपर को इससे अलग कर देंगे आप देख सकते हैं बहुत अच्छी तरह से सेट हो गया है यह देखें हमारा टीशी पेपर बहुत यासानी से निकल गया है अब हम इस थोड़ा सा लगा दिया है और थोड़ा सा लगा देंगे यह देखे अब इसमें बहुत एच्छा लुक आ गया है अब हम इसका ओपर थोड़ा सा ट्रैफोर्ज डालेंगे यह में डाल दिया थोड़ा सा पीस्ता उपर से डालेंगे थोड़ा सा बादम यह देखे इसका लुक और दो चैंज हो गिया है बहुत अच्छा लग रहा है अभी हम लें लेंगे दिगों अच्छे को के मदद से इसको स्क्वेर से यहाँ पर गर में बना के दिखाया हुँ मेरे बतायवा तरीके से आप इसको एक बर घर में बना के ट्राय जरूर करिएगा आपको यह बहुत पसंद आएगा और यह देखें दोस्तो हमारा ब्रेट से बना मिठाई बनके रेडी हो गया है तो इसको देख के बोल भी नहीं सकता कि यह ब्रेट से बना है छेली में आपको एक पीस चेक करा के भी दिखा देता हूँ यह देखें यह दिखने में कितना अच्छा लग रहा है क्या आप इसको देख के बोल सकते हैं यह ब्रेट से बना है यह खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है दोस्तो आज के मेरा ब्रेट से बना मिठाई का रेसिप्य आपको कैसा लगा मुझे कॉमेंट करके ज़रूर बताईएगा और जिसने में मेरा चैनल को अज तक सस्क्राइब नहीं किया है प्लिस सस्क्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी दुबा दीजिएगा ताकि मेरा आने वाला हर निया विडिक रिपकसल आपके पास सबसे पहले पहुँच जाए और आप मेरा वीडियो को वाच कर सकें दोस्तों फिर मिलते हैं मेरा नेक्स्ट वीडियो में और एक निया रेसिपी के साथ थैंक्स पर वाचिंग में वीडियो फ्रेंद्स